अगर डोरेमॉन और शिंग्चैनी की स्कूल होते ना तो उस स्कूल का प्रिंस्पल होता डोरेमॉन राइटेस स्टुडेंट होता नोविता और एक वो बंदे होते ना जो सबसे ज़्यादा अमीर होते हैं वो होते सुनी और कजामा पूरे स्कूल में ऐसे बंदे होती हैं जो सभी से लड़ लेती हैं वो होती जियान और नैनी और पूरे स्कूल की सबसे hottest girl होती शिजुका एक लड़का जो पूरा शांत रहता है पर बहुत ही ज़्यादा समझदार होता है वो होता बो फर्स्ट बेंचर होती कसामा और डेकी सुगी और पूरे स्कूल में एक डरा डरा सा लड़का होता है न वो होता हमारा मसाओ बैक बेंचर वो होता जो लेजंड ओफ धग लाइफ और लेजंड ओफ मीम है जिसके दम पे पूरा स्कूल चलता है वो होता हमारा शिंग चैन